Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में नए लोग शुरू से सीखेंगे एक ही वीडियो में सूट की कटिंग स्टिचिंग। ये वीडियो स्पेशली बिगिनर्स के लिए है। तो घर पर अगर आप सिलाई सीख रहे हैं तो इस वीडियो को देखकर बहुत ही आसानी से आप अपनी सिंपल Kurti बना सकते हैं। तो देखिए, Kurti बनाने के लिए हमें सिर्फ दो मीटर फैब्रिक की ज़रूरत होगी। अगर Kurti की आपको लेंथ ज़्यादा चाहिए तो आपको इससे ज़्यादा फैब्रिक यानी ढाई से तीन मीटर फैब्रिक लेना होगा। तो यहाँ पर मैंने दो मीटर रियॉन फैब्रिक ले लिया है। अब कपड़े को इस तरह से ओपन कर लेंगे, किनारे वाली साइड से मिलाते हुए, यानी दो मीटर की तय को मैंने हाफ कर लिया है। इसके बाद हम इसको कुछ इस तरह से फोर फोल्ड करेंगे। तो फोर फोल्ड हमने अपने हिप के अकॉर्डिंग करना है। जितना भी हमारा हिप का फोर्थ पार्ट है उसमें हम दो इंच ऐड करके कपड़े को फोल्ड करना है। तो यहाँ पर मैंने कपड़े की जो चौड़ाई है वो लगभग बारह इंच ली है, क्योंकि मेरे जो हिप का फोर्थ पार्ट है वो टेन इंच है। तो इस तरह से मैंने बारह इंच की चौड़ाई पर कपड़े को फोल्ड कर लिया है। अब नीचे से जो है फैब्रिक देखिए हमारा तिरछा है, तो यहाँ से हम अपनी लेंथ चेक कर लेंगे। लेंथ में मैंने दो इंच एक्स्ट्रा लिया है नीचे दामन के फोल्ड करने के लिए और ऊपर कंधे के लिए, और वही लेंथ हमने इस साइड में भी मार्क कर लेनी है। इसके बाद ये जो दोनों मार्क है हमारे सीधे हो जाएंगे और नीचे से जो हमारा तिरछा फैब्रिक है वो निकल जाएगा। तो यहाँ पर मैंने दो मार्क कर लिए हैं, कटिंग की लेंथ को और जो हमारा मार्जिन है उसको। तो लीजिए, यहाँ से हमने ये मार्क को सीधा कर दिया है। इसके बाद जो हमारा नीचे तिरछा फैब्रिक है इसको कट कर देंगे। सो गाइज़, यहाँ पर हमने कपड़े को अपने हिप के अकॉर्डिंग फोल्ड करना है। हिप का फोर्थ पार्ट प्लस टू इंच करके कपड़े की चौड़ाई यानी दामन की चौड़ाई आ जाएगी। इसके बाद ऊपर की तरफ से यहाँ से हम अपने शोल्डर का हाफ लेंगे। जितना भी हमारा शोल्डर है यानी तीरा, उसका आधा मार्क कर लेंगे और नेक की चौड़ाई ले लेंगे। तो मैंने नेक की चौड़ाई तीन इंच ली है और शोल्डर सात इंच लिया है। अब शोल्डर से आधा इंच नीचे मार्क करते हुए कंधे को डाउन करना है इस तरह से। अब इस मार्क से नीचे की तरफ हम अपने आर्म होल की लेंथ लेंगे। तो आर्म होल की लेंथ भी उतनी ही लेंगे जितना हमने शोल्डर लिया है यानी सात इंच। अब इस मार्क को ऊपर सीधा कर देंगे। अब यहाँ से हमने अपने बस्ट का यानी चेस्ट का फोर्थ पार्ट प्लस आधा इंच करके मार्क करना है। ये मेजरमेंट जो है वो हम अपनी बॉडी से लेने के बाद मार्क कर रहे हैं और दो इंच हमने मार्जिन ले लेना है। अब फ्री हैंड से बैक आर्महोल की शेप देंगे और हाफ से पौन इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्महोल की शेप देंगे। सो गाइस, यहाँ पर हमने Kurti का जो मेजरमेंट है अपनी बॉडी से लिया। बॉडी से लेने के बाद ही हम मार्किंग कर रहे हैं। इसके बाद देखिए आप चेस्ट से वेस्ट की लेंथ इस तरह से भी ले सकते हैं या फिर डायरेक्ट इंची टेप को शोल्डर पर रखकर भी वेस्ट और हिप की लेंथ ले सकते हैं। तो इस तरह से इंची टेप रखेंगे और जो वेस्ट की लेंथ है वो आप अपने साइज़ के हिसाब से लेंगे। तो मैं पंद्रह इंच ले रही हूँ। अगर कम साइज़ है, छोटा साइज़ है तो आप चौदह इंच ले सकते हैं। इसके बाद हिप लाइन जो है वो आपकी चॉइस है, आप बीस पर इक्कीस या बाईस जहाँ भी बनाना चाहते हैं, तो जितनी भी हाइट होगी उसके हिसाब से ये हिप लाइन आ जाएगी। अब यहाँ से हमारी कमर की लाइन है, तो कमर का फोर्थ पार्ट प्लस आधा इंच करके मार्क करना है। इसके बाद बिल्कुल इसी तरह से हम अपने हिप की गोलाई लेंगे और उसको चार से डिवाइड करेंगे। चार से डिवाइड करने के बाद उसमें आधा इंच प्लस करके चौड़ाई ले लेंगे। तो मैंने साढ़े दस इंच पर मार्क किया है।
और यहाँ पर साढ़े दस इंच ही मैंने दामन लिया है। तो दामन की चौड़ाई आप आधा से एक इंच और बढ़ा सकते हैं। अभी जितने हमने मार्क किए हैं फिटिंग के, इनको एक दूसरे के साथ लाइन अप कर देंगे इस तरह से। अब आगे की तरफ हम मार्जिन ऐड करेंगे। तो मार्जिन मैं चेस्ट और कमर पर दो इंच ले रही हूँ और हिप दामन के लिए मैंने डेढ़ इंच लिया है। तो इस तरह से हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। कटिंग करने के बाद ये जो आगे से फैब्रिक बचा है इसमें से हम अपनी स्लीव कट करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमने नॉचेस लगा लेने हैं, ये हमारी नेक बनाने में हेल्पफुल रहेंगे। और ये हमारी फिटिंग के जो नॉचेस हैं और ये हिप के नॉचेस हैं, इसके बाद ये दामन के। तो ये स्टिचिंग करते हुए काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं सभी नॉचेस। इसके बाद हम अपना बैक वाला पार्ट इसमें से निकाल देंगे और फ्रंट वाले पार्ट में फ्रंट आर्मोल की एक्स्ट्रा कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने जो फ्रंट आर्मोल की एक्स्ट्रा मार्किंग की थी ये कट कर लेंगे। तो अब ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट हो जाएगा। इसके बाद देखिए ये वीडियो बिगनर्स के लिए है तो मैं बहुत ही आसान तरीके से इसकी कटिंग स्टिचिंग बताऊंगी। तो गाइज़ इसका नेक बनाने का तरीका भी मैं बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगी, लेकिन अगर आप मेरी पहली वीडियो देख चुके हैं तो उसमें आप कैनवास यानी बुकरम पर गला बनाने का तरीका देख सकते हैं। तो इसमें आप अपना सिंपल गला या कोई भी डिज़ाइनिंग गला बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं, या फिर मेरे अकॉर्डिंग अगर आप फैब्रिक पर बनाना चाहते हैं तो आप ये वाला स्टेप देख लीजिए। कपड़े को मैंने इस तरह से लिया है, तो ये मैंने कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर लिया है और अब हम इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। तो कुछ इस तरह से फोल्ड वाली साइड मिलाकर रखनी है। कपड़े की बंद वाली साइड को हमने कुर्ती की बंद वाली साइड से इस तरह से मिलाकर रखना है। इसके बाद हम अपने नेक की चौड़ाई लेंगे। तो नेक की जो चौड़ाई है वो अपने साइज़ के हिसाब से ही लेनी है। देखिए मैं यहाँ पर पौने तीन इंच पर मार्क कर रही हूँ। एक पैर यानी क्वार्टर इंच ये इस दबाव में चला जाएगा तो तीन इंच पर तैयार हो जाएगा। इसके बाद बैक नेक की लेंथ मैंने चार इंच ली है और फ्रंट नेक की लेंथ छः इंच ली है। अब नीचे से भी हम पौने तीन इंच पर मार्क करके यहाँ पर दो बॉक्स बना लेंगे इस तरह से। सो गाइज़ ये नेक बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपने अभी स्टिचिंग स्टार्ट की है तो आप इस तरीके से नेक बना सकते हैं और बहुत ही फिनिशिंग से बनती है बिना कैनवास के यानी बिना बुकरम के। तो पहले हमने देखिए नेक की गोलाई दे दी है दोनों नेक में और इस तरह से पहले बैक नेक की कटिंग कर लेंगे और उसके बाद हमने बैक नेक की जो स्ट्रिप है वो उसकी जो चौड़ाई है वो डेढ़ से दो इंच लेकर गोलाई में इस तरह से कट कर लेनी है। तो ये हमारी बैक नेक की स्ट्रिप है। अब इसमें से हम अपना बैक वाला पार्ट निकाल देंगे। तो नीचे की साइड में जो है वो हमारा बैक वाला पार्ट है। और अब हमने फ्रंट नेक की गहराई लेनी है तो मैं नीचे दो इंच एक्स्ट्रा मार्क करके फिर से गोलाई दे दूंगी और इसको कट कर दूंगी। तो लीजिए ये हमारा फ्रंट वाला नेक भी कट हो चुका है। अब फ्रंट नेक की जो स्ट्रिप है उसकी भी चौड़ाई हम दो इंच लेकर इस तरह से कट कर देंगे। लीजिए नेक की कटिंग हो चुकी है। अब जितना आसान हमारा नेक की कटिंग थी उतना ही आसान इसकी स्टिचिंग होगी। तो स्टिचिंग करने के लिए हमने नेक को ओपन करना है। कुर्ती की सीधी साइड में हमने नेक की स्ट्रिप रखनी है और जो स्ट्रिप है उसकी जो रॉन्ग साइड है वो हम ऊपर रखेंगे। इस तरह से स्ट्रिप रखने के बाद एक पैर की सिलाई लगाएंगे और उसमें छोटे छोटे कट लगाने हैं। कट लगाने के बाद इस वाली पट्टी को डबल फोल्ड करके अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो ऐसे करके हमारा नेक तैयार हो जाएगा। अब हमने स्लीव कट करनी है। अगर आप फुल स्लीव बना रहे हैं तो स्लीव की जो लेंथ है उसमें डेढ़ इंच प्लस करके मार्जिन ले लेंगे और यहाँ से लेंथ लेने के बाद उसको डबल कर लेंगे। तो ये हमारी किनारे वाली साइड है। डबल करने के बाद हम इसको फोल्ड कर लेंगे अपने आर्म होल की चौड़ाई के हिसाब से और इसको कट इस तरह से कट कर लेंगे। तो देखिए मैं स्लीव की जो लेंथ है वो 18 इंच पर तैयार रखूँगी, तो कम से कम मैं 20 इंच लंबाई लूँगी। इस तरह से फोल्ड करने के बाद यहाँ पर अब मैं आपको दिखा देती हूँ, इसकी जो लेंथ है वो 20 इंच है, 18 इंच पर ये लगभग तैयार हो जाएगी। और यहाँ से हम अपनी स्लीव की गोलाई यानी स्लीव ओपनिंग पर मार्क करेंगे। तो जितनी भी हमारी स्लीव की ओपनिंग है उसमें एक इंच मार्जिन ले लेंगे। और यहाँ से मैं आर्म होल साढ़े नौ इंच ले रही हूँ। ऊपर से नीचे की तरफ तीन इंच पर मार्क करेंगे और नीचे से आगे की तरफ तीन इंच पर मार्क करके ये दोनों पॉइंट को हमने आर्म होल की शेप देते हुए इस तरह से मिला देना है। इसके बाद हमारे ये इनर स्लीव की जो लाइन है ये वाली डायरेक्ट इंच टेप को रखकर इस तरह से तिरछा करके मिला देंगे और ये हमारी स्लीव की मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है और यहाँ से दो लेयर में हम एक्स्ट्रा जो कटिंग होती है वो भी कर लेंगे। तो ये हो गया फुल स्लीव कट करने का तरीका। लेकिन अगर आप हाफ स्लीव बना रहे हैं तो लेंथ आपको अपने हिसाब से कर, कम करनी होगी। जैसे मैं 10 इंच पर स्लीव की लेंथ बना रही हूँ तो इस कुर्ती के लिए मैं हाफ स्लीव बना रही हूँ तो इसलिए मैं इसकी लेंथ जो है वो 10 इंच ले रही हूँ। तो बस आपको स्लीव की जो लेंथ है वो देखनी है और ये जो आगे की मोरी है वो कलाई के हिसाब से लेंगे और ये जो हिस्सा है ये वाला, ये हम अपने बाइसेप्स यानी ऊपर जो हमारा हाथ होता है उसकी गोलाई के हिसाब से लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने हाफ स्लीव कट की है। हाफ स्लीव मैंने इसलिए कट की है, ये जो कुर्ती है ये श्रग के नीचे पहनी जाएगी क्योंकि ये इनर कुर्ती है। अब यहाँ पर हमने जो एक्स्ट्रा मार्किंग की थी फ्रंट आर्म होल के लिए उसकी भी कटिंग कर लेंगे। सो ये इस तरह से देख सकते हैं आप, हमने हाफ स्लीव कट कर ली है और ये जो बाइसेप्स है इसकी जो फिटिंग है वो मैं छः इंच पर लगाऊंगी। आगे की तरफ मैंने डेढ़ इंच मार्जिन लिया है ये वाला। अब देखिए बैक नेक मैंने कुछ इस तरह से बना लिया है। बैक नेक की पट्टी को स्टिच करने के बाद हमने अंदर की तरफ इस तरह से अभी फोल्ड नहीं किया है। पहले हम कंधे स्टिच करेंगे, उसके बाद हमने ये पट्टी को अंदर फोल्ड करना है। अब मैं आपको दिखा देती हूँ जो मैंने फ्रंट वाला नेक बनाया है वो बिल्कुल इसी तरह से बनाया है। नेक की पट्टी को पूरी तरह से अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है और ये देख सकते हैं आप बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग के साथ बना है। तो इसकी फिनिशिंग बिल्कुल कैनवास की तरह ही आती है। अब हमने कंधी स्टिच करनी है। कंधी स्टिच करने के लिए दोनों की सीधी साइड अंदर की तरफ रखेंगे और यहाँ से जो हमारे बैक नेक की पट्टी है वो हम फ्रंट की तरफ चढ़ाते हुए इस तरह से आधा इंच का दबाव लेकर सिलाई कर देंगे। ऐसे ही करके हम दोनों कंधियाँ स्टिच कर देंगे। तो ये हमारी जो कंधी है वो अंडरग्राउंड स्टिच हो जाएगी। तो ये देखिए कुछ इस तरह से हमने कंधी स्टिच कर ली है, ये देख सकते हैं आप।
बहुत ही फिनिशिंग के साथ हमारी ये कंधियाँ स्टिच होती है अगर हम इस तरह से स्टिच करें। इसके बाद स्लीव लगाने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ। अगर आप स्लीवलेस बना रहे हैं तो सिंपली आपको तिरछी पट्टी लगाकर पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है, या फिर आप स्लीवलेस बना रहे हैं तो आप इस तरह से यहाँ से फैब्रिक को डबल फोल्ड करके थोड़ा-थोड़ा सिलाई भी लगा सकते हैं इस तरह से फोल्ड करके। और अगर आप स्लीव लगा रहे हैं तो स्लीव लगाने का जो तरीका है वो देखिए, फिटिंग के बाद भी लग सकती है स्लीव और फिटिंग से पहले भी। अब कंधी का जॉइंट और स्लीव का सेंटर हमने मिलाना है और ध्यान रखना है जो हमारी स्लीव और कुर्ती का एक्स्ट्रा कटिंग है आर्म होल की साइड की, वो एक दूसरे को फेस करते हुए इस तरह से हमने गोलाई में सिल देना है ऐसे करके। तो यहाँ पर आप ये ओपन करके स्लीव लगा सकते हैं या फिर आप चाहें तो स्लीव की फिटिंग अलग और कुर्ती की फिटिंग अलग करके बाद में स्लीव चढ़ाएं, तो इससे फिटिंग जो है वो आर्म होल के साइड से बहुत ही अच्छे से गोलाई आती है। तो देखिए इस तरह से पहले हम स्लीव की फिटिंग अलग कर लेंगे, कुर्ती की फिटिंग अलग कर लेंगे और यहाँ पर जो हमारे आर्म होल हैं दोनों की एक्स्ट्रा कटिंग ऊपर के साइड है, यानी एक दूसरे को फेस करते हुए हमने ऐसे करके स्लीव लगानी होगी। सो गाइज मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए हैं। कुर्ती की फिटिंग से पहले भी आप स्लीव लगा सकते हैं और फिटिंग लगाने के बाद भी आप स्लीव लगा सकते हैं। तो दोनों तरीका आपको समझ आ गया होगा इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पहले ही स्लीव लगा ली है, इसके बाद मैं इसकी फिटिंग करूँगी। तो साइड से अच्छे से मिलाकर रखेंगे और यहाँ पर जितनी भी हमारे बाइसेप्स की गोलाई है उसका मार्क कर लेंगे। आप फुल स्लीव बना रहे हैं तो आपको अपनी रिस्ट की भी जो गोलाई है वो लेनी होगी और यहाँ से दोनों साइड से हमने फिटिंग लगानी है। फिटिंग लगाने के बाद हम इसके चाक दामन फोल्ड कर लेंगे। डेढ़ इंच हमने दबाव के लिए लिया है तो डेढ़ इंच फोल्ड करते हुए इसके चाक दामन को हमने फोल्ड कर लेना है। तो लीजिए इसी सिलाई के साथ हमारी कुर्ती तैयार हो गई है। चाक दामन फोल्ड करने के बाद हमने इस पर आयरन कर ली है और बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग आ गई है। सो गाइस इस वीडियो में मैंने सिंपल कुर्ती का कटिंग स्टिचिंग करने का बहुत ही आसान तरीका बताया है। उम्मीद करूँगी आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आ गई होगी। और इस कुर्ती के साथ जो है वो मैंने ये पैंट और श्रग बनाया है। श्रग की वीडियो मेरे सेकंड चैनल ज़ैदी ट्रेंडी फैशन पर मिल जाएगी, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और एंड स्क्रीन पर दे दूँगी। तो देखिए ये कुर्ती जो है वो श्रग में इस तरह से वेयर की जाएगी। सो इसमें मैंने इसलिए हाफ स्लीव बनाया था, वैसे इसमें स्लीव की कोई ज़रूरत नहीं थी, हम इसको कट स्लीव भी बना सकते थे, बट क्लाइंट के अकॉर्डिंग मैंने इसमें हाफ स्लीव लगा दी है। एंड गाइज ये श्रग ड्रेस आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, आप इसको अपनी चॉइस के किसी भी फैब्रिक से बना सकते हैं। मैंने श्रग और पैंट वूलन कॉटन के साथ बनाई है, काफ़ी थिक और मोटा फैब्रिक है। साढ़े चार मीटर में श्रग और पैंट बनी है और दो मीटर में हमारी ये कुर्ती बनी है। सो गाइज़ उम्मीद करूँगी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और अब तक आपने इस वीडियो को लाइक करके शेयर कर दिया होगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर भी हमेशा मैं इस तरह की लेटेस्ट और ट्रेंडी ड्रेस ट्यूटोरियल पोस्ट करती रहती हूँ। और आप चाहें तो मुझे फेसबुक पेज, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ आकर वीडियो कंप्लीट होती है। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.